संजरी गोट फार्म शेकिल भाई के साथ स्लाव अलेकुम शेकिल भाई वालेकुम असलाम भाई इस बाल तो आपने वाकई पर दमाका कर डाला हम इंस्टेग्राम पर लाइव है माशाला लोग बहुत बार बोल रहे थे के वह संजरी जाओ संजरी जाओ और जब आने का मौका इतने बड़े-बड़े देखने मिले एक सो चालेस पैटालीस पचास चीज जी हाइट के बखर है शेकिल भाई यह जो लेके ख़ड़े हो फॉर इसे और बखरे भी हमारे बखरों को बखरे दर ले आगे लेका नेट्वक के पास वहां पर जाओंगो तो नेट्वक नहीं आ जिसकी को भी बड़े वक्रों की कुर्वानी करनी है मैं यहां पर दोबारा नंबर आओ आओ जो संजरी गोट फार्म का नंबर जो है मैं पिन करके रखाऊं यहां पर देर-देर सो किलो के बखरे आपको मिल जाएंगे आराम से बड़ी-बड़ी हाइट के कर्वार्न अब कर से कि वाइए पूझे बड़े वक्रे निखा लो आप और एक दो है यह सोज़त का एक बखरा पकड़ो बड़ा है यह पाल भाइन देखिये गुजिरी अज्वेरा तो होते ही है आप यह सोज़त में वाइट देखिया है सोज़त में हाइट डेक ऑं देख बहुत कम देखने को मिलेंगे आपको। तिकुकियो 44 इंच का सोजट का बखरा भी नंबर डनाया हूं हो तुमारा ऑटा हमा ओफन ओंगा यहाइड का बगरा सोजट में बहुत कुछिल मिलेंगा 44 इंच हाइड यह बखरा देखिए 42 43 हे बखरादेखियो मलब सोजट में अई बखली देखो आप माशालाव तेक यह गुज्री आ हा हे यह तो गुज्री आहा है क्या लखा माशालाद हो जी लख वाला मैज से पीजते इन वगते देंट फाद्वाध्व किया देखाट ग्राम ऐन्दग तो इसको वटाई है आजा बेटा हड़ी चलो में शकील भाई क्या हाइट का बखरा लेकर खड़ेवाब फाद बहुत फोटी तरी एफ और क्या मांग रहे हो इसका इसका एक लाग वीस है रुप एक लाग भी से जाल अगर यह 120 किलो का है तो ना है यह फाद भाई अगर कम का निकला तो अरे कम करा तो भी यह तराजू वाले बखरे नहीं है अगर आपके लिए तॉल रहा हूं मैं यह उप्श्व लेगी यह इसको ले लो तराजू पहे इसको ले लो तराजू पहे माशाओला शकील भाई क्या मांग रहे हो इसका कि फाद भाई ये देड़ लाक रुपेगा बख रहा है वजन देख लो आप इसका शेकर वजन भी लिए आए कांटे पर खड़े करो कि गाड़ी आई एक तरवाजा खोलो तो कि अर्म से बढ़ा भाज जाएगा उमालो अक्तर भाई हाँ भाज बद बर रहा है कि अश्याई गणी चलो आपका मान संबान रग देते किता मांग रहे वाप इसका एड़ लाक पठाम ने तो हैसार रुपे पर किलोगा भाव कोले ना ने वजन का तो भाव इनी खोला फार मैंने का एक लाग पंद्रह हजार से लेके डाय लाग रुपे तका बख्राइस के यह आत्री प्राइस नेगोशियाबल है लो यह वी उससे वजन बख्राइए हाइड बेल है माशाला है हराम जहां पैर देखना बख्रेशा पैर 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 भी तो पत्ती आई है हाँ जाने दो ना जहाँ दो ना जहाँ जाँ पत्ती है अ पालिम सा लेपल अ अलो आज अ आराम से ले न बख्रा देखके है जागिल एक सो लिश किलो का बख्रा है कितना मांग रह है तो पाद भाई सावाल लाग रुपी यह उसका बख्राइप 1,25,000 और इसका मांग रहे होआ बख् 20,000 से लेके 1,15,000 से लेके 2,50,000 तक के बखरे यह सबसे एक्सपेंसिव बखरा कौन सा है यह पुरे लॉट में आपका चार बखरा मैंने आपको दिखाया था तो चारो बखरे इसमें मौजूदा हाल में अभी हैं इस देखिए एक बखरा उदर पर खड़ा है इस बाजू आए नेटवर्क चला जाएगा हमारा यह बखरा देखिए माशा अल्ला एक उदर खड़ा है एक चोकलेटी वाला है यह 145 कीजी का आया था ना हाँ 145 किलो का बखरा इसका मांग रहे है शकील भाई दाई लाख रुपए देखिए बखरा देखिए बखरा देखि गाउ में तो बड़ा महंगा वांगते हैं संजरी गोट फार्म पे आईगे हम गाउ से कम कीमत में देगे हैं अभी भी गाउं से कम कीमत में दे रहा हूं 155 किलो का बखरा हैं फाद भाई गाउं के हिसाब से गाउं में क्या रेट होता है तीन लाग रुपया मंगेंगे और 294-85675 चानवास को कॉल कीजिए क्योंकि शकील भाई का नंबर नहीं डालो बेजी है इंटिव्यू के लिए चलिए बहुत बहुत शुक्रिया थांक यू